नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका। दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में, लग्नेश का बारहवें भाव में फल। बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में आपको बताने जा रहा हूं। जो लग्नेश होंगे बारह भाव में कॉमनली वो किस तरह का रिजल्ट देंगे इसके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो यहाँ पे दो लिखा है, दो का मतलब वृषभ लगन हुई, स्वामी शुक्रदेव हुए। तो आप ये मत समझिए शुक्र के लिए है या ये वृषभ लगन के लिए मैंने कुंडली बनाई, नहीं, यहाँ पे कोई भी लगन हो सकती है, कोई से भी ग्रह हो सकते हैं। तो बारह लगनों में कॉमन किस तरह के रिजल्ट होंगे वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं कि लग्नेश अगर लगन में ही हो, यानी लग्नेश जैसे वृषभ लगन के अंदर शुक्र, इस लगन में शुक्र लग्नेश हुए हैं, वो अपनी खुद की राशि में बैठे हैं, या मेष लगन हो मंगल खुद की राशि में बैठ जाए, मिथुन लगन हो बुध अपनी खुद की राशि में बैठ जाए, कर्क लगन हो चंद्रमा खुद भी खुद ही की राशि में बैठ जाए, कोई भी लगन हो और लग्नेश खुद लगन में आके बैठ जाए तो किस तरह के परिणाम देखने को मिलेंगे। तो ऐसा व्यक्ति का सेहत बहुत अच्छी बनी रहती है, खुश मसाज होता है व्यक्ति और जिंदगी के अंदर तक को सुख मिला रहता है। और सेहत के साथ साथ जातक के अंदर देखा जाए समाज में मान सम्मान भी प्राप्त होता है, सेहत को लेकर कोई कष्ट नहीं होता, जातक के मजबूत इरादे होते हैं और देखने में जातक की पर्सनैलिटी जो होती है काफी आकर्षक पर्सनैलिटी देखी गई है। जातक को जिंदगी के अंदर रिजल्ट भी अच्छे ही प्राप्त होते हैं। लग्नेश का लगन में बैठना जिंदगी के अंदर तमाम सुख की प्राप्ति भी मानी गई है। लग्ने का लग्नेश अगर दूसरे भाव में बैठ जाए तो जातक बहुत इजीली मेहनत से पैसे कमाता है, अपने पैसे से कुटुंब को भी पालता है, जातक को कुटुंब का लाभ मिलता है, जातक की वाणी बहुत इफेक्टिव होती है, आंखें सुंदर होती है व्यक्ति की, प्रतियोगिता में ऊपर होता है और जातक पैसों को भी सेव कर पाता है। दूसरे भाव में होने के बाद जातक को लग्नेश का धन भाव में आना यानी धनवान बनाता है व्यक्ति को। तो जब लग्नेश की दस लग्नेश यानी लग्नेश की जब महादशा होगी, अंतर्दशा होगी, प्रत्यंतरदशा होगी तो कुंडली में वो बहुत पैसे अर्जित करेगा। हालांकि उसकी डिग्री कितनी है, किस ग्रहों से दृष्ट है, किस शत्रु राशि में है, मित्र राशि में है, ये भी पूर्ण रूप से देखी जाती है, बट मैं कॉमनली आपको बता रहा हूं जो चीजें कॉमनली देखी गई है। तीसरे भाव में अगर लग्नेश चले गए तो ये बात तो सत्य है कि पराक्रमी होगा जातक, खुश मसाज भी रहेगा, दोस्तों के साथ मिलजुलेगा, बहुत मेहनत करेगा, मेहनत के बाद जितना मेहनती होगा, जितना पराक्रमी होगा, उसके बाद उसको जातक को उतने रिजल्ट मिलेंगे। तो कुंडली में अगर कारक होकर यहाँ पे बैठे हैं तो अपने मित्रों से, सगे संबंधों से जातक के बहुत फायदे होते हैं। और एक मेहनत के बाद जातक अपना भाग्य उदय जरूर करता है, क्योंकि उसकी सात्विक दृष्टि जो है सब भाग्य भाव पे पड़ती है। तो जिंदगी के अंदर पराक्रम पराक्रम यहाँ पे बहुत मेहनती होता है। तो कुंडली में अगर यहाँ पे वो मित्र राशि में बैठ गए और कारक हो गए, अच्छी डिग्री है, तो लग्नेश का तीसरे भाव में जाना यानी पराक्रम को दर्शाता है और पराक्रम से जातक अपना भाग्य उदय करता है। चौथे भाव में जाने के बाद जातक अपनी माता का प्यारा होता है। लग्नेश अगर चौथे भाव में है, कारक है, यहाँ पे वो नीच के नहीं होने चाहिए, पाप ग्रह से दृष्ट नहीं होने चाहिए, नहीं तो उल्टा रिजल्ट आप समझ सकते हैं। तो यहाँ पे अगर वो मित्र राशि में है, कुंडली के अंदर कारक होके अगर वो बैठे हैं चौथे भाव में, तो माता से प्यार रहता है, माता भक्त होता है जातक ऐसा, पैतृक संपत्ति का सुख होता है, मकान भूमि इजीली अर्जित कर लेता है जातक, या हम कहें कि वो जब पैदा होता है तो उसे मकान वाहन इन तमाम चीजों की वो तमाम चीजें उसे पैदा होने के बाद ही मिल जाती हैं। दिल का साफ होता है, अगर कारक देखा जाए तो दिल का थोड़ा घमंड ईगो जहां पे जरूर क्रिएट कर देता है जातक जब चौथे भाव में आता है, और अगर शत्रु राशि में अगर बैठ गया है तो भूमि भूमि से रिलेटेड जातक को चौथे भाव में फायदा होता है। अगर कोई काम करें तो भूमि से रिलेटेड अगर जातक काम करता है तो उसमें उसको फायदा होता है। खासतौर से अगर मंगल भी यहाँ पे संबंध बना ले तो प्रॉपर्टी और सिविल से रिलेटेड जातक को काम करना चाहिए। पांचवें भाव में अगर जातक होता है तो कोमल होता है, कोमल हृदय का होता है, भावुक होता है जातक। अगर कारक होके बैठा है, जैसे शुक्र की अगर बात करें तो, तो मारक है तो ये खराब फल देंगे यहाँ पे। कोई कारक होके अगर ऊंच का अच्छा है तो पांचवा भाव त्रिकोण का होता है, लग्नेश का पांचवें भाव में सदैव अच्छा माना जाता है। तो जातक पुत्रवान होता है, संतानवान होता है, जातक की संतान का फायदा होता है, संतान के बाद भाग्य उदय होता है, जातक की बुद्धि अच्छी होती है, मानसिक संतुलन जातक का अच्छा, अच्छी पढ़ाई अर्जित करता है, पढ़ाई के बाद भाग्य उदय करता है जातक अपना। जातक के रिलेशंस अच्छे होते हैं, सिक्स सेंस जातक का बहुत अच्छा होता है, तरक्की करता है जातक, जिंदगी के अंदर भाग्य होता है, अनसर्टेन गेन, आकस्मिक लाभ लगे रहते हैं। इसके विपरीत अगर यहाँ पे शुक्र अगर जैसे माफ कीजिए लग्नेश अगर खराब हो गए तो संतान को लेकर चिंता बना रहता है, पढ़ाई में रुकावटें बनाता है, रिलेशन जातक के अच्छे नहीं रखते, बुद्धि से काम नहीं लेने वाला होता है, अशांति रहती है जातक को, इस तरह की चीजें प्रॉब्लम हमेशा देखी जाती है। छठे भाव में लग्नेश अगर आ गए, थोड़ा छठे भाव में लग्नेश जब भी छह आठ बारह से संबंध बना लेता है थोड़ा सा संघर्ष जरूर दर्शा देता है। और इसको अगर हम वैदिक astrology की बात करें तो इसको एक लगन दोष बताया गया है, जहां को पेट को लेकर समस्याएं और जातक के शत्रु बहुत बनते हैं। पर हाँ, ये जरूर है कि शत्रु पे हमेशा उसकी विजय बनी रहेगी, पर शत्रु पीछे नहीं छोड़ते। पेट को लेकर हमेशा समस्या बनी रहती है जातक को, और कभी-कभी पैतृक संपत्ति या भूमि को लेकर कोर्ट कचहरी तक में भी जाने के योग बन जाते हैं। या जातक वकालत के क्षेत्र में बहुत अच्छा रहता है। वकालत ये भी हम कह सकते हैं, ये भी देखा गया है, गुरु की अगर पोजीशन अच्छी है और शनि की भी पोजीशन अच्छी है तो वकालत के क्षेत्र में यहाँ पे जातक को बहुत अच्छी सफलता मिलती है। बट हाँ, जिंदगी में ऋण लेना देना, ऋण चढ़ाता रहता है और कभी-कभी पैसे कर्जे भी का भी योग यहाँ पे लग्नेश का आना दर्शा जाता है। ऐसे में जातक कंपटीशन की तैयारी करे तो उसमें उसको सफलता मिलती है। सातवें भाव में जब भी लग्नेश आ जाए तो एक तो पत्नी से प्यार करता है, समाज में उसको मान सम्मान मिलता है, लोग कल्याण में उसको अच्छा माना जाता है, व्यापार की दृष्टि से बहुत अच्छा माना जाता है, वैवाहिक जीवन के बाद भाग्य उदय होता है।
और पार्टनरशिप में जातक को फायदा होगा। ये ऐसा ये मैं बोल रहा हूं अगर कुंडली के अंदर लग्नेश कारक होके बैठे हैं। इसी के विपरीत अगर मारक है तो यहाँ पे वैवाहिक जीवन के साथ तोड़ने का काम करेंगे, पार्टनरशिप में दिक्कत होगी, समाज में मान सम्मान के साथ साथ हमेशा अपमान दिखता रहेगा और संघर्ष में लाइफ होगी जिंदगी की, और सेहत में भी उतार चढ़ाव, क्योंकि सप्तम भाव आठवें भाव जो है आपकी आयु का है और आयु की हानि सातवां भाव कराता है, तो सेहत को लेकर भी यहाँ पे तनाव रहता है। अष्टम भाव में अगर लग्नेश बैठ गए तो जिंदगी के अंदर ये एक चीज देखी गई है कि जो रिसर्च डेवलपमेंट है, तंत्र मंत्र है, गुप्त विद्या है, इसमें जातक को सफलता मिलती है, साइंस के फील्ड में जातक को सफलता मिलती है। पर साथ ही साथ यहाँ अष्टम भाव जो कि संघर्ष को दर्शाता है, तो जातक के काम बहुत बिगड़ते हैं, लाइफ में संघर्ष बहुत करता है व्यक्ति, जितना वो काबिल होना चाहिए उस काबिलता के बाद में उसको वो तरक्की जिंदगी के अंदर नहीं मिल पाती, इस वजह से वो बहुत परेशान रहता है और ससुराल पक्ष से भी जातक को दिक्कत बनी रहती है। हालांकि यहाँ पे अगर वो अपनी मित्र राशि में या आ, मित्र राशि में हो या ऊंच का होके बैठा हो लग्नेश, तो ये जरूर देखा है अनसर्टेन गेन विल उसको मिल जाना, इस तरह की चीजें जरूर देखी गई हैं। नवम भाव में लग्नेश का आना जातक को भाग्यशाली बनाता है, जातक का भाग्य साथ देता है, पिता के साथ काम करे उसमें तरक्की प्राप्त करता है, पिता के साथ आ, उसके आ, उसके जो रिलेशन है बहुत अच्छे माने जाते हैं, पिता और गुरुजनों को प्यार करने वाला होता है, धर्म को मानने वाला होता है, भाग्य जदे जातक का साथ देता है, जिस चीज में हाथ डालेगा जातक को उसमें फायदा होगा। लग्नेश का भाग्य भाव में आना सदैव ही सदैव अच्छा, बहुत अच्छा माने माना जाता है, जातक को भाग्यशाली बनाता है। दसम भाव में अगर लग्नेश आ जाए, कुंडली में अगर कारक हो, अगर लग्नेश अगर भाग्य भाव में हो और नीच के होके बैठ जाए या खराब, तो भाग्यहीन भी कर देते हैं। भाव यहाँ पे फिर उल्टे आप रिजल्ट समझ लीजिए, विपरीत एकदम, भाग्य का साथ नहीं मिल पाना, पिता के साथ मधुर अच्छे संबंध ना होना और जिंदगी के अंदर संघर्ष में लाइफ रहना। दसम भाव में अगर लग्नेश कारक होके बैठे हैं तो जातक अपने कार्य से, अपने कर्म से अपनी अपने आप को बनाता है, समाज में मान सम्मान की दृष्टि से देखा जाता है। और अगर लग्नेश मंगल या सूर्य हो, दसम भाव में बैठ जाएं, तो गवर्नमेंट नौकरी देखी गई है जातक की, और जिंदगी के अंदर अपनी मेहनत से बहुत आगे बढ़ता है, समाज में मान सम्मान, प्रतिष्ठा, यश, कीर्ति तमाम चीजें प्राप्त करता है। कुंडली के अंदर कारक है, कोई भी ग्रह हो यहाँ पे अगर लग्नेश है, खासतौर से मंगल सूर्य तो बहुत अच्छा परिणाम देते हैं। गवर्नमेंट नौकरी में भी जातक को फायदा मिलता है। यहाँ पे जातक लग्नेश का कर्म भाव में आना जातक को कर्मशाली बनाता है, जातक के कर्म बहुत अच्छे होते हैं, अपने कर्मों से ही अपनी जिंदगी और अपना भाग्य का निर्माण करता है।
ग्यारहवें भाव में अगर शुक्र आता है तो जातक लाभ करता है, बिजनेस में लाभ कमाता है, दोस्तों के साथ और मित्रों के साथ लाभ होता है जातक का, इच्छा पूर्ति होती है जातक की, जो मन की इच्छा होती है वो पूरी होती है। पर यहाँ पे अगर कुंडली के अंदर वो मारक है तो यहाँ पे दोस्तों से और बड़े भाई बहनों से दिक्कत होती है और बिजनेस के अंदर लॉस हो जाता है जातक का। बारहवें भाव में अगर लग्नेश आ गए तो एक तो चीज सही, शत्रु बहुत होते हैं जातक का, जिंदगी के अंदर एक बार आत्महत्या का भी विचार जरूर आता है, कुटुंब के साथ मतभेद बने रहते हैं जातक के, मेडिकल चीजों पे बहुत खर्चा होता है जातक का, सोच विचार करता रहता है, मानसिक रूप से परेशान रहता है, हमेशा सोच विचार करता रहता है, तो इस तरह की चीजें देखी जाती है। पर यहाँ पे अगर जातक अपने कुटुंब से दूर जाता है, अपने कुटुंब से दूर जाता है तो वो तरक्की प्राप्त करता है। जितना दूर जाएगा उसको उतनी ही तरक्की मिलती है और भाग्य उसका पूर्ण रूप से साथ मिलता है, भाग्य का पूर्ण रूप से साथ मिलता है। पर लग्नेश का बारहवें भाव में आना थोड़ा संघर्ष जरूर दर्शा देता है और परेशानियों को भी यहाँ पे मेडिकल चीजों पे भी खर्चे होते हैं। पर जैसा मैंने बोला, कुटुंब से दूर जाता है तो जातक का भाग्य उदय होता है। तो दोस्तों, अगर मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।